गुड मॉर्णिंग इस्टुडेंट्स आज हम लोग सुलूसन चेप्टर के आठ पर लेक्चर में आपके सामने प्रस्तुत हुए हैं और आज हम लोग का टॉपिक है द्रविय बिल्यान में द्रव और गैस का दिल्यान लेना है जैसा कि आप लोगो को पिछले लेक्चर क्ला i mean liquid solution भी कहते हैं इसमें हैं कि कि त्यमति हैं एक ग्यापका सद्राइब अंत्युप एक आपका दूसरा है ध्रम थोस ठीक है तब आपके पास फगरं कि इन स्मek्डा है कि इसमें दो ही हैं द्रोव में गैस और द्रोव में ठोस रवा में जब हम जाते हैं तो हेंरी का नियम पढ़ते हैं इस लियम का importance बहुत ज्यादा है तो उसे हेंरी का नियम का हम लोग देखेंगे आज और पहले हम लोग प्रवाज द्रव में gas की बिलेता यानि solubility of gas in liquid का study करेंगे आपको ये जिर्णली पता है कि द्रव में gas की बिलेता इस सब्स से ये पताचरब रहा है कि द्रव में हमको किसको घुलाना है गैस को तो एक द्रव यानि बिलायक है और एक gas यानि बिले है यानि यह billion कैसा होगा द्वी अंगी billion गौर कीजे draw में gas को मिलाने पर मिलाने यानि घुलाने पर कौन सा billion बनता है द्वी अंगी billion बनता है द्वी अंगी billion बनता है ठीक है अब यहां पर कुछ बच्चे confused हो जाते हैं कि billion ही केवल द्वी अंगी होता है तो आपको confused नहीं होना है द्वी अंगी एक सब्द है जिसका आर्प होता है दो अंग है मतलब दो अव्याव है मतलब दो घटक है यानि कि दो component है तो द्वी अंगी योगिक भी होते हैं द्वी अंगी अंक भी होते हैं जिसको हम लोग binary digit बोलते हैं योगिक को हम लोग binary योगिक बोलते हैं जैसा कि पिछले क्लास में हम बताये थे कि जितने आइनिग योगिक होते हैं वो द्वी अंगी होते हैं जैसे आपको हमने बताया था आई लिग योगित में एने CL को लिया हमने तो एने प्लस CL माइनस या CACL2 को लिया हमने तो CA2 प्लस और CL माइनस या हमने मान लिजे कोई और बड़ा CSO4 ले लिया ये 2 माइनस 2 प्लस क्लियर गौर कीजे अब आप फिर विसर ये टूटेगा तो बनाएगा और स्कुंद के अलावा कोई कीसर नहीं है आई निक योगीक ऊते हैं यानिक यूगी भी कोते हैं कियों क्योंकि इसमें अव्यविकन धनायनों रिडायन होता है अब आप पर देकर कह सकते हैं कि सर यहाँ एक है यहाँ दो है तो दो एक तीन हो गया यह तीन हो गया गलत बात है यह तीन हो गया एक धनायन है और एक रिडायन है यह रिडायन की संख्या है रिडायन की संख्या बढ़ने से क्या अवयव बढ़ जाते हैं नहीं जैसे आप किसी मकान को बनाने में इटे को लगाते हो तो एक इटा लगाते हो तो एक अवयव थोड़ी होता है बढ़ोगे तो भी अव्योव इटा ही है और 50 लगाओ जिए एक लरख लगाओ जाया गया तो भी अव्योव एक ईटा है तो एक एक अनलाख ईटा ही अव्योव माना जायगा वहोववव कौन है ईटा जैसे आपने पानी में चीनी को डाल दिया तो आपने एक चम्ब चीनी को डाल दिया, फिर दूसरे चम्ब अभड लेया, तो चीनी बढ़ गई मातरा उसकी, मातरा बढ़ दी तो क्या वो, द्वियंगी से अलग हो गया, नेहीं, जल में आपने चीनी को डाल द, तो उसमें दो ही अवयाव हैं, जल और चीन, कितनी संख्या में है, संख्या नहीं गिनना है, अव्यों देखना है, कौन-कौन अव्यों है, राइट, जैसे आप मार्केट में गए, बजार में जाके, आपने केला और सेव लिया, केला आपने एक दरजन यहीं बारा ले लिया, सेव आपने आदा किलो लिया, जैसमें 4 सेव चड़ गए, तो टोटल 12-4-16 संख्या हो गई, तो क्या यह संख्या में, कितने आवयों हैं, आपके पास कितने फल हैं, तो दो ही फल हैं, केला और सेव, केला और सेव, मातरा कितना भी ले लो, लेकिन उनकी आवयों देव ही रहेंगे, केला और सेव, दो कि यहां भी कि एक धनायन और एक कि ड़ायन दो ही ऑवयाव हैं दो ही अंग है मतलब जीतने आइनिक योग क्वोते हैं वह द्वी-अंगी होते हैं हम अपने मून टॉपिक पर आते हैं हमारा को इस था हमको यह बता ना था कि जो द्वी-ऑंगी चीज है वह द्वी-अंगी के हैं多व açयों दो आंगों धोगता के प्लिएखिए अब हमको यह देखना है कि क्यों कानप सी चीजे इसकी बिलेंटा एक कर दिछेर हो गया है मतलब इसकी बिलेटा अब इसकी बिलेटा को एक प्रभाव डालने वाले कारक निम्न लिखित हैं ठीक है तो जब भी हम जाते हैं अब देखते हैं कि कब-कब द्रव की गैस में भी लेता आधिक होती है एक दम इसको थोड़ा अच्छे से पढ़ लेना है ठीक है तो द्रव में गैस की बिलेता को कौन-कौन सी चीजे परभामित करती है तो पहला होता है बिले तथा बिलायक की प्रकृती बिले तथा बिलायक की प्रकृती यानि गौर कीजेगा इसको आप इस बिलेन के लिए द्रव में गैस बिलेन के लिए बिले कौन है गैस है ठीक है बिलायक कौन है द्रव है तो यहां पर आप यह भी लिख सकते हो गैस और तथा द्रव की प्रकृति यानि nature of gas and liquid ठीक है ना तो यह दूसरे टर्म क्यों हो क्योंकि द्रव में gas को डाल रहे हो तो जो बिले है वो कौन है gas है और बिला है कौन है द्रव है तो gas तथा द्रव की प्रकृति कैसी है तो इसमें एक ही रूल लगता है समान समान को भोलता है यानि like dissolves like गौर कीज़े समान समान को भोलता है अब पहेंगा यह क्या चीज़ है जर इसको इंग्लिज में बोल दिये like dissolves like इसका मतलब यह हूआ कि गैस और द्रव दोनों की प्रकृति सेम है तो आपस हमें उप्रोह की बोलता है यह समानी रूर प्रकृति सेम का मतलब गैस भी द्रूविया है और द्रव भी द्रूविया है और गया तो इनकी विलेता कम हो जाएगी क्योंकि वह और समान हो गए अगर एक करबनीक है एक और करबनीक है तो भी विलेता अलग हो जाएगी क्यों क्योंकि वह औसमान तर लाइफडिसस लाइप का मतलब सवान सवायं को ज़िए यानि दरो और जैसन्ट नेचर यानि परकृति सेम हो गी तो आप ऑस में खूब पुलेंगे sensational होगा तो आप आलको बिलें होंगे, भुब नहीं घूलेंगे मिलेंगे ऊद यंस यह बात किसी पर निर्भर करती है यह गैस और विलायद की प्रकृति पर निर्भर करती है यह पर निर्भर करती है ठीक है गौर कीजिएगा जैसे कुछ उधारण के द्वारा हम आपको देखा रहे हैं जैसे एच्टूओं में एक बिलायक है सारवत्रिक बिलायक है सारव भार्ण बिलायक है यूनिवर्सल सॉल्वेंट है क्योंकि अधिकांस चीजों को अपने अंदर घुला लेता है और यह सरवत्र सभी जग होपन समान रुप से परियाप्त मातरा में उप्लब है यह अधिकांस चीजों को अपने अंदर क्यों घुलाता है क्योंकि इसके पारावेद्योंति स्थिरांग का मन लगवद्वत अस्सी होता है जो कि बहुत अधिक होता है जिसके करण या अधिकांस चीजों को अपने अंदर घुला लेता है तो एक धुरूवी अभी लायक है क्योंकि हो में जब समचना बनाते हैं तो ओ के साथ है च मिलाते हैं इस त ओ टू या एच चू या मिखेल च फोर हैड्रोकारवन एटी सी मतलब एसेट्रा मतलब इत्याधी गैसें अल्प बिले होती हैं कम बहुती हैं अल्प बिले होती हैं परंतु सीओ टू एनिस एटी एटी सी अग्में त्याधी गैसे हैं अब क्या दीख भी लें हैं कि यह अधिक्टर कहां से आया आप देख सकते हैं रहां लिए हैं एस तो में एंटू सीएटू वीया टू ओर टू एजटू सीएटू जो पैसे हैं वो अल्प बिले क्यों हैं वो देख लिए पहले हैं एज्टू ओ धुरूबिया है लेकिन एंटू ओ धुरूबिया है क्या होते हैं तो धुरूबिया में ओ धुरूबिया जा रहा है नेचर सेम नहीं है नेचर सेम नहीं है तिनकी बिलेता क्या हो जाएगी कम हो जाएगी क्योंकि करिनातमक्त अलग अलग होती है नैज्टरी मिल गया हो तो अत्यक फिले हो इंट्यक ऑब इसमें एक ठालेज्ट की पर करते हैं यहाँ पर से middle the हैं ये बात इसी में है पाट उसको समझाते जारें लिगते हुए परनतु यह प्राफप लिए रहे है उलग प्रकार का इक्जामपल थे रहे ऐ परनकु सवां ताब तथा दाब पर यहां पर हम कुछ जैसे ले रहे हैं जैसे O2 ले ले रहे हैं CO2 ले रहे हैं N2 ले रहे हैं तो O2 CO2 N2 ETC इत्यादी H2O की अपेच्छा H2O की अपेच्छा एलकोहल में यानि इथेनॉल में C2H5OH में अधीक भी ले हैं जब की फिट टरंस चेंज करें ले लिए O2 है CO2 है N2 है यह जल में कम भी ले है किस की अपेच्छा एथेनॉल की अपेच्छा एथेनॉल में क्या है अधीक भी ले है क्यों इसका भी रिजिन आपको बता रहे हैं जब की वहाँ पर अब दूसरा एक जब ले रहे हैं कुछ H2S क्यों इसका रिजिन क्या है कि अपेच्छा जल में यानि H2O में अधीक भी ले रहे हैं राइट क्यों इसका रिजिन क्या है आपको यह यह देखना था कि कि एथेनौल में O2, CO2, N2 अधीक भी ले है किसके पेच्छा जल क्या पेच्छा लेकिन वही चीज़ अगर आगा बनते हैं तो H2S, NH3O है वह C2H 5OH में अल्प भी ले है कम भी ले है और H2O में क्या है अधीक भी ले है इसका रिजिन क्या है तो यहां पर जो नेचर से होने के कारण था यहां पर जो है रसाइनिक समानता है कारण जो बिले और विलायक है उनमें अगर रसाइनिक समानता होगी तो वह आपस में अधीक बिले होंगे यानि गैस और द्रव के बीच रसाइनिक समानता होने पर बिलेता अधिक होती है इसका बीचन क्या है वो दिखेगा गैस तथा द्रव के बीच होने पर बिलेता अधिक होती है ठीक है तो दोनों रीजन आपको पता चल गए क्या तो द्रव में गैस की बिलेता का मुखे कारण द्रव और गैस की प्रकृति समान होनी चाहिए और उसमें रसाइनिक समानता होनी चाहिए इतने फेक्टर मिलेंगे, तो अगर प्रकृती समान रसाइन प्रकृत होगी, तो विलेता खुबादी, लेकिन इसे अगर डिफरेंट है, तो विलेता पर असर पढ़ेगा, यी विलेता परभावित होगी कम या ज्यादा अब आप दूसरे फेक्टर को देखिए दूसरे फेक्टर है आपका ताप का प्रभाव यानि ताप का क्या प्रभाव पढ़ेगा इसको आपको देखना है इफेक्ट आफ टेमपरेचर तो सबसे पहले आप ये बताइए कि द्रव में जो गैस की बिलेता होती है वो एक कैसी इसको द्यान में रखे आपको चलना है द्यान दीजे द्रव में गैस की बिलेता है एक उसमा छेपी पर गिलेता है इसका मतलब क्या है वो समझिए द्रवोर द्रव में गैस को डालिए यहां पर बिले कौन है गैस गैस प्लस द्रव गैस को आप किस में डाल दिये हैं द्रव में यानि यह द्रव बिलायक है ठीक है द्रव बिलायक है यानि सॉल्वेंट है तो आप क्या बनाईएगा विलियन बनाईएगा विलियन बनाने के बार यहां पर प्लस डिल ह, मतलब इनरजी मुकट होगी यह जो सलूसन वाईगा इसका आप ए भी लिख सकते हो डेल सलूसन ह, ठीक है तो यह एक उसमा चथेटी अविक्रिया है क्या द्रव में गैस का गुन्ला एक उसमा चथेटी अविक्रिया, इसका मतलब यह हुआ कि समानेता यदि ताप में व्रिधी कीजेगा तो द्रव में गैसों की भी लेता क्या होगी घटेगी क्लिया क्लिया मतलब लास आते लिए का नियम ली चेटर लिए का नियम कहता है तो अगर उसमें ताप बढ़ाईएगा तो भी लेता घटेगी और ताप घटाईएगा तो भी लेता बढ़ेगी क्यों क्योंकि अभी के लिए उस दिशा में जाएगी जिधर जाने से उस कारक का प्रभाव प्रुणतह नियमत्रित हो जाए या नस्ट हो जाए या कम हो जाए तो इसका क्या होगया बबू वेलू अताप बढ़ाने पर एकदम सिंपल प्रोसेस अपर पता चला ताप बढ़ाने पर द्रव में गैस की बिलेता घटी है ठीक है अब बढ़ कीजिएगा इसमें कुछ अपवाद भी है जैसे कुछ गैसे जो है द्रव में अल्प बिले होती है जैसे जल में H2 N2 गैसे अल्प बिले होती है तो उसी स्कीति में यदि ताप बढ़ाईएगा तो जल करणों के बीच में टिस्टेंस बनेगा वो एक दूसरे दूर जाएगे तो जो अल्प बिले गैस थी वो पहले अधिक बिले हो जाएगी एसा किस कब होता है तो उन्हीं गैसों के साथ होता है जो की द्रव में अल्प बिले होती है तो उनकी बिले ताप बढ़ाने पर पहले पढ़ेगी उसके बाद घटेगी इस चीज को भी लिखा देते हैं परंदो कुछ अल्प बिले गैसे जैसे में आप आप डाल सकते हैं कुछ उल्हारण जैसे में आप कुछ उल्हारण डाल सकते हैं एंटो, एच्टो, एटीसी की बिले ताप बढ़ती है अक्रिये गैसे भी आ जाएंगी इसमें तो जो अक्रिये गैसे है या कम बिले गैसे है अगर उस इसकी ते में ताप बढ़ाओगे तो बिले ताप पहले कुछ क्या होगी बढ़ जाए और ये कंडिसन अधिकतर किसके साथ होता है तो और जलिये बिलायक के साथ होता है जलिये बिलायक में नहीं होता है जब बिलायक क्या होगा और जलिये होगा तब ये कंडिसन अधिकांस्ता होता है क्या तो अल्ग बिले गैसे बिले हो जाएंगी कब जब विलाएब क्या होगा बीसेही सरूप से जलिय होगा मतलब हडरोकारवन हो जाए एकोछाहिए sont सिटोन हो जाए तो ऐसी स्थिती में और जलिये विलाएं कि जैसे हैड्रोकार्बन अल्कॉहले सिटोन के साथ यह जो है बीसे शुरूप से लागू होका नियम क्या ताब बढ़ाने पर गैसों की बिलेता कुछ बढ़ जाए तो यह आपका फैक्टर था अब तीसरा फैक्टर प्रभाव नहीं पढ़ता है लेकिन गैस संपिड्य होता है तो इसके ओपर दाब का प्रभाव पढ़ेगा तो इस फैक्टर को समझने के लिए यह देन लखना है पहले और दूसरे फैक्टर से भी ज्यादा इंपोर्टेंट है दाब का प्रभाव यह बहुत इंपोर्टें देख लिए तीसरा नंबर है दाब का प्रभाव और कीजेगा आपको पता है द्रव में गैस की बिलेता पर दाब का प्रभाव सबसे दिख पड़ता है और इसी के बारे में हिनरी ने नियम दिया था कब लगभग अठारा सो तीन इसवी में तो क्या दिया था वो दिख लि रसाइन सास्त्री विलियम हिनरी विलियम हिनरी ने गैस की बिलेता विलेता है यानी सोलिड्रीटी एससे तथा दाब के बीच शंबंद अस्थापित किया जिसे हिनरी नियम करते हैं ठीक है क्या बताई होने द्यान दिया इसके आमसार इस तिर्थाप पर किसी दिये गए विलायक में किसी गैस की बिलेता उस पर डाले गए दाब के शमान पाती होती है टियर रूपी इस तरह होगा S पर पॉर्पोर्सोनल P S मतलब बिलेता, P मतलब दाब स मतलब पिलेता, पी मतलब दाव, ठीक है, तो जब समरपाथी का ची नटेगा, तो स बरबर क्या हो जाएगा, के इंटू P, जहां के क्या है, समरपाथी इस्थिरांग है, तो therefore, एस बटा में P बरबर क्या हो जाएगा, के, के, क्लिया, अब ये तना पर कहां ली खतम नहीं, ये भी आपको द्यान रखना है, यह पर इस्ठिर ताप है, यह पहली टिफिनेशन थी, जो गिए ओरीजिनल थी, इसके बाद पर प्रचलित डिफिनेशन अलग है, तो इस्ठिर ताप पर द्यान रखना है आपको किसी भी गैस की जो बि अंसका प्रयोग करने लगते हैं इस अगर टर्म को देखें हम लोग प्रशलीत में तो वह द्यां रखेगा क्यों कि निश्चित कि ताप पर किसी द्राव में गैस की बिलेता को मोल अंस के रूप में भी व्यक्त करते हैं और मिट निश्चित आपर किसी द्राव में गैस तो यानि एस को मोल अंस पिरूप में भी ब्यक्त किया जाता ही है यह घ्लिड के नियम से अ कि निश्चित तापडıl कि आपड़ किसी कैस का आंसीखदा कुवास पवस्तान हो गए उसके मोल अंस का समानपाती होता है अब इसका माना पड़ेगा है माना की जो गैस यानि बिले है माना की गैस बराबर ये है तो तेर्बोर इसका गणी करुक Capital तो गैस यी मानलोगे तो आंसीखदा बराबर इसका क्या हो जाएगा आंसीख दा बराबर हो जाएगा पी ये और मोलंज बराबर क्या हो जाएगा मोलंज बराबर हो जाएगा X A therefore जो PA होगा वो समानयपाती हो जाएगा X A के यानि आपने gas को ये माल लिया तो जो भी ड्रहों में gas गुली हुई है उसा gas का आंसीधाब उसी gas के मोलंज का समानयपाती होगा ओद्द प्रपोर्पोर्शनल एकसे यहां से समाणपाथी कच्छी नटाईएगा तेरफुर बनेगा पिए बराबर के एच इंटो एकसे प्रचलित परिभाशण है है री के झिया चिया है जहां के एक बराबर हेनरी इस्तिरांगी इसी पॉर। पूल दे हैं रीस थिरा यह आपको बवर जो लेखना है के एच कामान के एच कामान किस पर निभर करता है तो गैस की प्रकिति गैस की प्रकिति तो बिलायत की प्रकिति तथा ताप पर निभर करता है यानि टैंब्रेचर पर है कि शरी बार कीजिएगा अब यह पता चल गया ध्यान रखिंडा जो रिनल था शरूमें वह इस धिर ताप पर भी लेता गैस के आंसिक दाप के समनपाती होती है लेगिन निष्चित आप रहता है तो किसी भी द्राव की जो भी लेता है वो उसके मोल रंस की रुप में ब्यत की जो की आगे हम लोग देखेंगे कि अबेगी लिए कि यह जितनी नियम आप वो पड़че हो है जो अधेरिका नियम होते हैं वो कैसे मिलियन पर लागों होते हैं तो नीयम ननुब टनू बिलियन परलागों होते हैं सांद्र बिलियन के स्थीती इसमें में यहां मानने नहीं होते हैं। तो हेनरी गानियम विंवी जो होता है, वह तनु बिलियान की स्थिती में ही मानने है। सान्द्र बिलियान में यह गाती है, तलो अ कर perhaps पर दिखाएं का लेक्चर देख लो, लेक्चर नमबर फ़र्स्ट हैं। सांद्र विल्यान मतलब बिले की मात्रा आधिया और भिलाए की मात्रा कम होते हैं के लिए नहीं है तो अब इस ट्रम को आगे पढ़ाईए और ध्यान रखेगा इसमें सावधानी रखेगा कि हेनरी का नियम केवल अती तनू बिलियान के लिए सही है हेनरी का नियम केवल अती तनू बिलियन के लिए सही है यदि गैस द्राव में अधिक बिले हो तो यह नियम सही नहीं होता है यानि सांद्र बिलियन पर यह नियम नहीं लगता है चलिए बच्छों इस टर्म्स को भी लिख लेते हैं हम लोग कैसे है वो दिख लिए नोट में दिख लिएगा हेनरी का नियम अती तनू बिलियन पर लागू होता है यदि द्राव में कैस की बिलेता अधिक होती है तो यह नियम मानने नहीं है की है यह आद यहां रखेगा की जो हेनरी का नियम है अती तनू बिलियन के लिए सही है लेकिन यदि गैस द्राव में अधिक गुल जाती है तो उस इस्थिती में यह नियम सही नहीं होगा मानने नहीं होगा यानि की गैस अधिक मातरा में द्राव में गुल गई यानि वो कैसा बिलियन हो जाएगा सांद्र बिलियन क्योंकि बिले के मातर अधिक हो गए तो यह तनू बिलियन आती तनू बिलियन पर तो सही लगता है तनू बिलियन पर भी कामर लग जाता है लेकिन सांद्रवलियन पर यह माने नहीं होता है अब अगले लेच्चर में हम लोग KH के बारे में जानेंगे KH की भी सेस्ताएं क्या है और हेनरी नियम की सिमाईं क्या है और हेनरी नियम का अनुप्रोब क्या है